Hello everyone, welcome back to Namaste Canada. मैं हूं नीरज। अभी की जो वीडियो है ये Defensive Offence यूट्यूब चैनल से है और इसका टाइटल है Major Gaurav Arya explains why India needs Agnipath and reasons behind violence in country. काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो हम वीडियो देखेंगे, साथ साथ अपने कमेंट्स आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो let's start this video.
इनका दिमाग लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद वाला है, ज्वाइन करना चाहते हैं Indian Army. ये देश की संपत्ति जलाएंगे। देखिए, जो शांति से, वैभव मैं साफ बोल रहा हूं, ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं आपके शो पे, जो शांति से प्रोटेस्ट कर रहा है, जो देश को नहीं जला रहा है, मैं उसके साथ खड़ा हूं। मैं आपसे अग्री करूं ना करूं, आपका संवैधानिक हक है यार। शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स को आपने बिल्कुल जमीन पे फेंक दिया। हम में से कितने बन गए टेररिस्ट? हम में से किनके बन, कितने बन गए माफिया शार्प शूटर्स? हम में से कितने बन गए दाऊद इब्राहिम कास्कर? हम तो नहीं बन गए ना, सब लोग अपना काम ही कर रहे हैं ना। फिर ये आर्ग्यूमेंट की Agniveer टेररिस्ट बन जाएगा, क्यों? मुझे एक बात समझ में नहीं आती, इसमें राजनीतिक पार्टी क्यों? इनको हर जगह कुछ ना कुछ करना है, हर जगह कुछ ना कुछ करना है, हर चीज में कि Agnipath स्कीम बुरी है। अरे फौज को चलाना दो ना, फौज को जो चलाना है। ये फौज को ये भी सिखाते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक कैसे करनी है, इनको एयरफोर्स को ये भी ट्रेनिंग देनी है कि बालाकोट की स्ट्राइक कैसे तुम्हें करनी चाहिए थी, क्या करना चाहिए था। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि ये पूरा जो मामला है ना पेंशन का, ये पेंशन का मामला फौज को डुबा देगा। ये मैं बता रहा हूं, ये फौज फौज को डुबा देगा ये पेंशन का मामला। आपके पास हथियार नहीं है, आपके पास वही गंदी सी इंसास है एक, ठीक है, राइफल आपकी, आपके पास वेपन्स नहीं है फेस करने के लिए। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Defensive Offence. लाइक करिए, Subscribe करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। वैभव, ये जो Agniveer वाला मामला है, जो स्कीम निकाली Agnipath, तो मुझे काफी ना सोशल मीडिया पे मैसेजेस आ रहे हैं और मैंने अलग अलग मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे इस बारे में बात भी करी है। लेकिन जो मुझे लगता है कि Defensive Offence एक लोगों को खास उम्मीद है इस मामले में, तो हमें अपना कुछ बातें रखनी चाहिए और बातें जो हैं वो बीच में हैं। हर एक जो चाहता है वो चाहता है कि भाई हमारे पक्ष की बात हो, तो ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं बीच में हमें एक रास्ता निकालना पड़ेगा, तब जाके मामला सलटेगा। पहली बात तो यह है कि ये Agnipath है क्या? ये फौज को करवाना ही था। मुझे तो ये आश्चर्य हो रहा है कि अब जाके 2022 में क्यों लॉन्च करा फौज ने। फौज को ये चीज 25-30 साल 50 साल पहले कर देनी चाहिए थी। कुछ समय पहले तक फौज का जवान ओनली सेवन इयर्स तक काम करता था, नौकरी उसकी सात साल की होती थी और बाकी सेवन इयर्स वो रिजर्व पे होता था। उसके बाद उसको जो भी पेंशन वेंशन मिलनी होती थी, फिर वो कर दिया कि पंद्रह साल के बाद मिलेगी, पर सेवन इयर्स का भी हो चुका है फौज में सर्विस, जो अभी चार साल के ऊपर लोग कंप्लेन कर रहे हैं। तो मैं आपको बताता हूं ये है क्या मामला ना पूरा। बात यह है कि इसमें दो तीन कारण हैं।
या कारण सुनने से पहले मैं ये कहूँगा कि Major Gaurav Arya, अ, नाम से ही पता चलता है कि ये खुद आर्मी में रहे हैं, तो इनसे ये चीज़ समझना बहुत इंपॉर्टेंट होगा और, अ, ज़्यादा क्लैरिटी से, अ, बात समझ में आएगी। तो लेट्स, लेट्स कंटिन्यू।
वैभव, सबसे पहला कारण ये है कि, और ये बहुत गंभीर कारण है फौज के लिए, it's a very serious issue for the army that और द नेवी और द एयरफोर्स, ये जो एज प्रोफाइल है ना, ये ज़्यादा हो रही है, ये 32, 33, 34 तक जा रही है और किसी भी आर्मी के लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगा, किसी भी आर्मी के लिए ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा। इसको मिड ट्वेंटीज या लेट ट्वेंटीज में लाना है। ये काम फौज को बहुत पहले कर देना चाहिए था Agnipath का। मैं फौज के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, मेरी तरफ से नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि फौज को कर देना चाहिए था, ऐसा Gaurav Arya बोल रहा है, मगर फौज के हिसाब से बहुत पहले कर देना चाहिए था, ये डिले हो गया बहुत ज़्यादा। सबको पता है Agnipath स्कीम में 4 साल के लिए लोग आएंगे, 4 साल के बाद उसमें से 25% फौज में रह जाएंगे और बाकी बाहर की दुनिया चले जाएंगे। उदाहरण के लिए बीएसएफ में, सीआरपीएफ में, आईटीबीपी में, सीआईएसएफ में, एसएसबी में, असम राइफल्स में, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का जो सिविलियन स्टाफ है उसमें, और 15-16 जो भी डिफेंस यूनिट्स हैं जो, you know, जो कि एमओडी से ताल्लुक़ रखती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से ताल्लुक़ रखती हैं उसमें, तो क्या इन लोगों को 4 साल के बाद सरकारी नौकरी मिलेगी? उसका आंसर है हाँ, उसका जवाब है हाँ, उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की नौकरी मिलेगी। इसके अलावा जो स्टेट पुलिस कर रही है, मेरी बातचीत अभी हुई थी ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा सर से। Brigadier BD Mishra is very senior, is 1961 commission, 1960 1961 commission है वो, और he is governor of Arunachal Pradesh अभी। तो उन्होंने बात करी थी और वो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स की बात कर रहे थे कि 8 मुख्यमंत्रियों से बात हुई और आठों के 8 ऐसे सिस्टम्स इन प्लेस ला रहे हैं जहाँ पे 10% रिजर्वेशन। तो क्या Agniveer जब फौज छोड़ेगा क्या उसको मिलेगी? हाँ मिलेगी। क्या है कि 4 साल के लिए करेगा, उसके बाद वो चला जाएगा, उसकी 6 महीने की ट्रेनिंग होगी जो कि इस 4 साल में शामिल है, राइट।
ओके,
एक बार वो फौज से चला गया फिर उसकी रिजर्व लाइबिलिटी नहीं होगी, जाहिर सी बात नहीं। अब आप आर्मी में हैं, आपने आर्मी छोड़ दिया, बीएसएफ में चले गए, तो आर्मी की रिजर्व लाइबिलिटी खत्म हो गई ना, then you become part of BSF. Reserve liability is only applicable when you are in the civil street. जब आप बाहर हैं, सिविलियन हैं, अगर जंग होती है, जंग होती है तो फिर वो बीएसएफ, आईटीबीपी, सीआरपीएफ के साथ रहेगा वो। वैभव, फौज को क्यों करना था, मैंने आपको बताया कि एक तो बड़ी बात हो गई you know कि फौज को एज प्रोफाइल कम करना। दूसरा एक बहुत बड़ा टेंशन ये है ना कि पिछले साल हमें यह सब तो पता है कि हमारा 75 अरब डॉलर का एक बजट है, डिफेंस बजट, जिसमें कि करीब 65% सैलरी और पेंशन के लिए जाता है। ये सबको स्टोरी पता है। जो स्टोरी लोगों को नहीं पता है वो ये चीज है कि बड़े स्ट्रेंजली, बड़ी अजीब सी बात है कि हमारा पेंशन बिल हमारी सैलरी बिल से ऊपर है। अगर हमारा सैलरी बिल 100 है तो पेंशन बिल 125 है। ऐसा होना नहीं चाहिए, पर ऐसा हो गया क्योंकि भाई अंग्रेजों के टाइम से एक नीति चली आ रही थी कि आप इतना साल करिए, जीवन भर पेंशन, राइट। अब फौज ये कह रही है कि यार हम पेंशन दें, हम तनख्वाहें दें, हम नए नए हथियार खरीदें, एज प्रोफाइल ठीक करें, ठीक है। तो एक तो ये बात हो गई। तीसरी चीज ये है कि याद है 2-3 साल पहले से या 4-5 साल पहले से काफी सोशल मीडिया पे और मेन स्ट्रीम मीडिया में चल रहा है कि हर एक भारतवासी को कम से कम 2 साल तो फौज में रहना ही चाहिए। आपने भी सुना होगा, सब लोगों ने, हम सब ने देखा कि नहीं फौज में जाना चाहिए, तभी जाके डिसिप्लिन आएगा, तभी जाके डिसिप्लिन आएगा। अब कर दिया Agnipath तो फिर उसमें भी प्रॉब्लम है। यही तो है, आओ फौज में ज्वाइन करो, हर एक भारतवासी को खुला मौका है, आप आइए ज्वाइन करिए, जो सेलेक्ट हो गया सेलेक्ट हो गया। और लिमिटेड वैकेंसीज है, ऑब्वियसली आप करोड़ों की फौज थोड़ा ना कर सकते हैं, पर जो भी है आप आइए। अच्छा, इसमें कई वेटरन्स ने कुछ उनके रिजर्वेशंस हैं, और जाहिर सी बात है जो यार वैभव, जो इतने साल किसी ऑर्गेनाइजेशन को देगा, उसका परिवार उसके साथ वो बलिदान देगा। And you know this is a huge sacrifice. You know लोग ना कई साल दर साल दर साल परिवार, लोगों ने अपने बच्चों को बढ़ते हुए नहीं देखा यार फौज में। मैं आपको बताता हूँ, ये एटलीस्ट आर्मी की सच्चाई तो है। Navy and air force are still, navy में भी थोड़ा सा होता है, they sail for elongated period but they come back. Army में you know you get posted to places which you can't find on the map, यार नक्शे में वो जगह मिलती नहीं है। तो फौज में थोड़ा सा ज़्यादा है ये, being away from the family, and this is also sacrifice. You know किसी बाप को बोलिए कि अब आप अपने बच्चों को 10 महीने के बाद देखेंगे, सारा काम फ़ोन पे ही चल रहा है, हाँ बेटा कैसा है स्कूल में, 10 चीज़ें होती हैं, एक फ़र्ज़ होता है किसी का। तो army I think in these terms sacrifices more. तो जब एक ऐसे माहौल में आप पले बड़े हैं और आपने 20 30 40 साल से यही माहौल देखा है, तो कोई भी प्रॉब्लम होती है या कोई भी आपको लगता है कि कोई सरकार कोई नीति लेकर आई है, तो उसमें एक रिएक्शन होता है, ये जाहिर सी बात है। और ये रिएक्शन ना, चाहे वेटरन सपोर्ट करें या वेटरन सपोर्ट ना करें, मुझे ऐसा लगता है कि लोग तभी बोलते हैं जब प्यार करते हैं।
और वैसे भी चेंज को रेजिस्टेंस तो आ, मिलती ही है। आप चाहे पॉजिटिव चेंज लाएं चाहे नेगेटिव चेंज लाएं, उसमें रेजिस्टेंस तो आएगी ही, क्योंकि ये ह्यूमन नेचर है कि जब भी हम आ, किसी एक सिस्टम के थ्रू चलते हैं और हमें वो सिस्टम अच्छा लगता है, तो जब उसको अचानक चेंज कर दिया जाता है तो उसमें रेजिस्टेंस का जो एस्पेक्ट है वो ज़रूर आता है और वो टाइम के साथ ठीक भी हो जाता है और कुछ जेन्युइन पॉइंट्स भी होते हैं क्रिटिसिज्म के। तो this is a very interesting point to understand, क्योंकि ये जो है मैच्योरिटी लेवल दिखाता है आपका कि आपको ये चीज़ों की समझ है कि जब भी आप कुछ आ, नया आ, लेके आएंगे तो लोग आपको रेजिस्ट करेंगे, आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, तो फिर आप उन चीज़ों का सॉल्यूशन देंगे उनको, अगर उनकी जेन्युइन क्रिटिसिज्म है उन पॉइंट्स को आप एड्रेस करने की कोशिश करेंगे और फिर ही चीज़ें जो है वो आगे चलती हैं। Let's let's continue.
लोग तभी बोलते हैं जब उनको मोहब्बत होती है, वरना वेटरन्स को तो पेंशन मिल रही है, उनको क्या लेना देना, उनको क्या मतलब है Agnipath से। कल वो बोले ठीक है यार तुम Agnipath चार साल का करो, चार महीने का करो, हमारी वजह से। पर ऐसा नहीं है, प्यार है फौज से, प्यार है देश से, इसलिए बोलेंगे और इसलिए अपनी जो राय है उसका इजहार भी करेंगे, ये जाहिर सी बात है। They come from a place of immense love and that is all that I want to say. Now दो तीन खदशात हैं, दो तीन ऐसी बातें हैं जो उनको लगा कि गलत हैं। पहली बात तो ये कि लोग क्या करेंगे चार साल के बाद। मुझे ऐसा लगता है कि ये सरकार ने अब क्लियर कर दिया कि क्या करेंगे चार साल के बाद, और Agnipath की स्कीम रोल बैक भी नहीं होने वाली, ये भी बात बिल्कुल क्लियर है। सरकार ने साफ कर दिया कि साहब Agnipath की स्कीम जो है वो रोल बैक बिल्कुल नहीं होगी, कुछ हो जाए ये रोल बैक नहीं होगी, ठीक है। तीसरी चीज है वैभव, ये बोला गया कि साहब ये जो फौजी हैं, ये जो लोग हैं, ये जो अग-, Agniveer हैं, ये लड़ नहीं पाएंगे और इनके बस का कुछ नहीं होगा और सिर्फ चार साल करी है और इनमें ना वो बॉन्डिंग नहीं होगी, राइट। मुझे नहीं लगता कि ये बात है, क्योंकि ना हमें फौज के रेजिमेंटल सिस्टम्स को, रेजिमेंटेशन को हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। और मैं कई बार बोल चुका हूँ, अगर आपका कोई फौजी दोस्त है ना, आप उसके साथ एक महीना कैंटोनमेंट के अंदर रह लीजिए, छोड़िए Agniveer, छोड़िए Agnipath, छोड़िए ऑल these things, वो एक महीना आपकी ज़िंदगी बदल देगा। फौज है ही ऐसी, वो खून में चली जाती है फौज। सो मुझे ऐसा नहीं लगता कि ऐसा नहीं होगा। और यहाँ तक कि ये कहना कि साहब ये लोग अगर चार साल के बाद माफिया ज्वाइन कर लेंगे या कोई उपद्रवी काम करेंगे, टेररिस्ट बन जाएंगे, ये सब, ये भी बात गलत है यार। हमने साढ़े पाँच साल नौकरी करी फौज में, हम कौन से टेररिस्ट बन गए यार? दुनिया भर के ऐसे ऑफिसर्स हैं, शॉर्ट सर्विस ऑफिसर्स, हमारे, हमारे समय पे तो फाइव प्लस फाइव होता था, पाँच साल फिर पाँच साल। जिन्होंने पाँच साल के बाद अगर छोड़ा है, आप एक का नाम बता दीजिए शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स का, जिसने कि हथियार उठा लिए हो देश के खिलाफ, या कोई चोरी डकैती में पड़ गया हो, या कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में पड़ गया हो, शार्प शूटर बन गया हो। भाई ऑफिसर की ट्रेनिंग तो बहुत हाई कैलिबर की होती है जवान से। ऑफिसर की ट्रेनिंग में तो और दस चीज़ें सिखाते हैं। ऑफिसर की ट्रेनिंग में तो सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ ट्रिगर दबाना, ऑफिसर को तो प्लानिंग करना भी सिखाते हैं।
अगर कोई वेटरन, कोई ऑफिसर गलत रास्ते पे चला जाए तो इतना नुकसान पहुंचा सकता है, because उसका दिमाग चलता है। देखो यार,
एग्जैक्टली, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि शॉर्ट शॉर्ट सर्विस कमीशन जो है वो Indian Army में और आर्म्ड फोर्सेस में काफ़ी देर से चल रहा है और आ, लोग जो है वो कुछ समय पे ट्रेन ट्रेनिंग भी इंक्लूडेड होती है उसमें, उसके बाद सर्विस करते हैं और फिर अपने अपने चाहे वो सिविलियन ड्यूटीज़ लें आगे या फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में ही अलग अलग डिपार्टमेंट्स में असिमिलेट हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं सुना कि कोई वायलेंट एक्शंस कर रहा है बाद में आ, बाहर आके। और जैसा कि इन्होंने बताया Major Gaurav Arya जी ने, इन्होंने इनको तो ऑब्वियसली मेरे से ज़्यादा ही पता है, तो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग और बाकी कई तरीके के कोर्सेज, कई तरीके की ट्रेनिंग होती है जिसके थ्रू उनको सारी प्लानिंग एंड प्लॉटिंग के बारे में सिखाया जाता है, तभी तो वो जो है अपने सोल्जर्स को लीड कर पाएंगे। तो ये बात तो इनकी बिल्कुल ठीक है कि अगर आपके पास शॉर्ट सर्विस कमीशन भी है या आपके पास थोड़े आ, आ, जिसको कहते हैं टाइम पीरियड के लिए भी एम्प्लॉयमेंट है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके बाद सारे जाके जो है वायलेंट हो जाते हैं और सोसाइटी के अगेंस्ट ही काम करते हैं। तो that's not true. Let's continue.
Trigger वाली उंगली ना ये सबकी चलती है, फौज में सबकी चलती है, लेकिन जो दिमाग है, जो बंदा बैठ के प्लान कर सकता है ना, जो प्लान कर सकता है कि तुम यहां से जाओगे, तुम ये करोगे, ये पूरा प्लान और इस तरीके से प्लान सक्सेस, वो ज्यादा खतरनाक होता है, सिर्फ शूटर नहीं। और मुझे नहीं लगता कि आज तक मेरी नॉलेज में एक single short service commission officer नहीं है जिसने ऐसा काम करा है। तो ये कहना कि ये, ये चोरी में पड़ जाएंगे, ये डकैती में पड़ जाएंगे, एंटी सोशल, ये सब मुझे नहीं लगता इन चीज़ों में दम है। ये मेरी ज़ाती राय है।
I agree.
देखो ये तो आने वाला कल बताएगा, लेकिन मेरी ये ज़ाती राय है कि ऐसा एक बार फौज ने किसी को छू लिया, वो बंदा ना जिंदगी भर के लिए बदल जाता है। That human being changes for life. ये मेरा पर्सनल तजुर्बा है, है ना। मुझ जैसे टेढ़े को सीधा कर दिया यार फौज ने, एकेडमी के अंदर ना तीन हफ्ते के अंदर सीधा कर दिया Gaurav Arya को। जो लोग कह रहे थे, जिनके माँ बाप कह रहे थे कि ये तो कभी नहीं सुधरेगा, दो तीन हफ्ते के अंदर सेट कर दिया। फौज सेट कर देती है यार, एक बार फौज के हत्ते को चढ़ गया ना, then he is, वो फौज फिट कर देती है उसको। खैर, ये झगड़ा हो क्यों रहा है? ये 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 जो पूरा मामला है ये हो क्यों रहा है वैभव? इसकी स्टोरी क्या है? इसकी स्टोरी बड़ी सिंपल है यार। एक जमाना था जब ये जो यंगस्टर्स थे ना, जो फौज में भर्ती होना चाहते थे, जो भर्ती के इच्छुक थे, जो एस्पिरेंट्स थे, वो भी वही चाहते थे जो फौज चाहती थी, वो भी वही चाहते थे जो फौज चाहती थी। फौज चाहती थी कि तेज तर्रार, physically fit, mentally alert, smart नौजवान फौज ज्वाइन करें, और वो भी ये चाहते थे कि हम लोग फौज ज्वाइन करें। So there was a congruence of need and desire and wants. वो एक, एक जगह आके मिलते थे और भर्ती रैलीज होती थी और कभी कोई प्रॉब्लम नहीं। अब प्रॉब्लम क्यों हो गई? अब प्रॉब्लम वैभव इसलिए हो गई क्योंकि ये जो फौज में जाना चाहते हैं ये कुछ और चाहते हैं और फौज कुछ और चाहती है।
भाई आप नोएडा से दिल्ली जाना चाहते हैं, मैं भी नोएडा से दिल्ली जाना चाहता हूं, हम लोग एक गाड़ी में जा सकते हैं। आप दिल्ली जाना चाहते हैं, मैं मेरठ जाना चाहता हूं, हम एक गाड़ी में कैसे जा सकते हैं? We can not go in the same vehicle, फिर हमें दो गाड़ियां लेनी पड़ेंगी। ये वही चक्कर है। Army wants a younger army, army wants a lower pension bill. और जो भी फौज चाहती है, जो बंदा फौज ज्वाइन करना चाहता है वो चाहता है कि मैं पंद्रह बीस साल फौज में नौकरी करूं, फिर मुझे पेंशन मिले, और फिर एक सरकारी नौकरी का रुतबा अलग रहता है। और फौज के लिए मोटिवेटेड भी है लड़के बहुत ज्यादा। होता है जैसे गांव में तीन साढ़े तीन चार बजे उठ के दौड़ लगाते हैं लोग और फौज के लिए तैयारियां करते हैं। ये एक अलग मामला है। अब मैं आपको बताता हूं इसमें कि ये आग क्यों लग रही है ट्रेन में, ये कौन है ये लोग जो ट्रेन में आग लगा रहे हैं। तो यार वैभव, ऐसी स्टोरी है कि अलग अलग जगह ये देखो कहीं कहीं लग रही हैं ये आगें। आप भारत का नक्शा लीजिए, ठीक है, आपको ये यूपी के कुछ पार्ट्स में दिखेगा। इसका एपिसेंटर बिहार है, बिहार एपिसेंटर है, ठीक है। हैदराबाद में कुछ हुआ है, एक दो और Hyderabad, Telangana, sorry my mistake, Telangana के आसपास अंदर कुछ हुआ है, कुछ एक दो स्टेट्स में, पूरे भारत में नहीं हुआ है। ऐसा क्यों है? बात यह है कि इसमें सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं और इसमें कोचिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हाथ है। अब मैं आपको उदाहरण देता हूं, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में ना, ये जो आग लग रही है, इसमें तीन पार्टीज हैं। एक तो वो लड़का है जो फौज ज्वाइन करना चाहता है, ठीक है, वो लड़का फौज ज्वाइन करना चाहता है, उसका दिल साफ है, उसको वर्दी पहननी है, देश सेवा का, वतन की खिदमत का एक जुनून है सर पे, वर्दी पहननी है। गांव में देखता होगा लोग आते हैं छुट्टी से, फौजी जाते हैं, उनसे बातें सुनता होगा, वो मोटिवेटेड है। तो वो तो बेचारा साफ पाक आदमी है, वो चाहता ही है कि मैं फौज में जाऊं, उसका कोई एजेंडा नहीं है, उसका सिर्फ ये एजेंडा है कि मुझे फौज में जाना है, उसके अलावा उसका कोई लेना देना नहीं। अब उसके माँ बाप और घर वाले, जो उसका इमीडिएट समाज है, वो क्या चाहता है मैं बताता हूं। उनको ऐसा लगता है कि लड़, उस लड़के को ये नहीं लगता जो सत्रह अठारह साल का लड़का जो दौड़ लगा रहा है सवेरे, उसका नहीं, उसका एम है, उस लड़के का, उस बच्चे का एम है कि मुझे वर्दी पहननी है, बस मुझे फौज में जाना है, मुझे फौजी बनना है, मुझे देश की सेवा करनी है। उसके दिमाग में जो भी आइडियल्स होंगे सैक्रिफाइस के, वैलर के, ऑनर के, उस लिए जाता है, क्योंकि गांव और ऐसे समाजों में फौजियों की इज्जत भी बहुत है। तो वो
अ, मैंने ये बात कभी शेयर नहीं की कि मुझे भी ये अ, जिसको कहते हैं ना यूनिफॉर्म से बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन थी एक समय अ, एक समय पे, अभी भी है, क्योंकि यूनिफॉर्म को देख के ही लगता है कि ये बंदा डिसिप्लिन्ड है, प्रॉपर तरीके से अ, तैयार होके खड़ा है और अलर्ट है, अटेंटिव है और इसका जो ब्रेन है वो बहुत शार्प होगा एंड बहुत बढ़िया लगता है बंदा यूनिफॉर्म में। और वो चाहे यूनिफॉर्म आपकी आर्मी की हो, नेवी की हो, एयरफोर्स की हो, आपकी पुलिस की हो, अ, बहुत अ, बढ़िया अ, लगता था मुझे। और इसीलिए मैंने आई थिंक एसएसबी भी एक दो बार दी है, अ, लेकिन आई थिंक मैं क्लियर नहीं कर पाया उसको, और बट फैसिनेशन बहुत थी मुझे हाँ इससे यूनिफॉर्म से। और उसके बाद मैंने फिर आ, सोचा था एक टाइम के ऊपर कि मैं यूपीएससी का एग्ज़ाम भी दूंगा और इंडियन पुलिस फोर्स में ज्वाइन करने की कोशिश करूंगा, लेकिन वो सब चीज़ें चलो पीछे रह गई, वो उसको आ, किसी और दिन डिस्कस करेंगे। लेकिन यूनिफॉर्म से फैसिनेशन ख़ास तौर पे यंग बॉयज़ का तो बहुत होता है और आ, मेरा खुद का था, तो मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जो सतारह अठारह साल का लड़का है जिसको जिसका एम ही है आर्मी जो है वो ज्वाइन करना, और उसके लिए तो ये बहुत बड़ी बात होती है। और मैंने आई थिंक एयरफोर्स की एसएसबी भी एयरफोर्स की एयरफोर्स की एसएसबी में मैं पार्टिसिपेट किया था और आर्मी की जो है सिलेक्शन बोर्ड की लेटर्स मुझे आई थी दो तीन जगह से, तो वहाँ पे मैं गया नहीं था एयरफोर्स की। और मैंने जब देखा था कि तीन लोग बैठ के इंटरव्यू ले रहे हैं उससे पहले, क्योंकि कॉलेज में ही हमारे आए थे आर्मी वाले सिलेक्शन करने के लिए, तो जो तीन लोग बैठ के इंटरव्यू ले रहे हैं, क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, वो प्रोसेस मैंने देखा है, मुझे बहुत मज़ा आया था, बहुत इंप्रेसिव लगा था। और ऐसे ही मैं एयरफोर्स स्टेशन देहरादून में गया था और मैं अकेला इंडिपेंडेंट, मैं ऑलरेडी दिल्ली में इंटर्नशिप कर रहा था आईटी कंपनी में किसी में, और मैंने देखा कि ये एयरफोर्स का मुझे लेटर आया हुआ है। मैं एग्ज़ाम दे के आया था चंडीगढ़, उससे मुझे लेटर आया और फिर मैं वहाँ जाके एसएसबी दे के आया, मुझे बहुत मज़ा आया था। It was truly impressive. Let's continue.
सब देखता है, वो मोटिवेटेड है कि मुझे फौज में जाना है। वो तो एक बच्चा है, वो अलग सत्रह अठारह साल का लड़का जो फौज में भर्ती होना चाहता है, रिक्रूट होना चाहता है, उसको आप एक मिनट के लिए अलग कर दीजिए, उसके मोटिवेशन मैंने समझा दी। अब उसके माँ बाप की क्या मोटिवेशन है? चलो लड़का चला जाएगा, हमारी जो समस्याएं हैं उनका समाधान हो जाएगा, लड़के को सरकारी नौकरी मिल जाएगी, एक परमानेंट नौकरी मिल जाएगी, राइट। उसके बाद उसको पेंशन मिलेगी। भगवान ना करे, भगवान ना करे हमारा लड़का अगर इस दुनिया में नहीं रहा तो उसकी जो बीवी है उसको वो पेंशन मिलेगी, उसको मेडिकल सुविधाएं मिलेंगी, सब कुछ मिलेगा, सीएसडी की फैसिलिटीज सब कुछ मिलेगा। एक it is a way out of your circumstance. मैं बात कर रहा हूं उसके लड़के के समाज की, लड़के की बात नहीं कर रहा। लड़के के दिमाग में ये फैसिलिटी वैसिलिटी ये सब है ही नहीं। लड़का तो कहता है कि मैं किस तरीके से बॉर्डर पहुंचूं, उसके दिमाग में वही चल रहा है। उसके दिमाग में जो लड़का रिक्रूटमेंट के लिए जा रहा है उसका दिमाग अलग चल रहा है कि मैं देश की सेवा करूंगा, मैं वर्दी पहनूंगा, मैं जाऊंगा, मैं ट्रेनिंग करूंगा, मैं देश के लिए ये सब। उसके माँ बाप के दिमाग में सामाजिक चीजें चल रही हैं, इकोनॉमिक सिक्योरिटी जो कि बहुत बड़ी बात है। फिर लड़का जाएगा, भाई लड़का है, ठीक है, तो सरकारी नौकरी है, मैरिज मार्केट में ही becomes a prize catch. A boy with a government job becomes a prize catch in the marriage market.
और जब शहर में दहेज चलता है तो गांव में क्यों नहीं चलेगा? जो सोशल इविल है, जो कि नहीं चलना चाहिए, जो हाईली कंडेमनेबल है, जो बुरी चीज है, लेकिन सच्चाई है। अब मर्डर भी तो कंडेमनेबल है, लेकिन मर्डर भी हो, हो ही रहा है लोगों का, तो ये भी वैसे ही है। तो सरकारी नौकरी के लिए भाई your your value in the dowry market goes up. अब बीच में आता है कोचिंग सेंटर, जो कि तीसरा है। पहला अपना जो रिक्रूटमेंट, वो लड़का जो देश की सेवा करना चाहता है, दूसरा उसके परिवार, उसका समाज, तीसरा है एक कोचिंग सेंटर वाला आदमी। कोचिंग सेंटर वाला आदमी क्या है? हो सकता है वो कोई एक्स सर्विसमैन हो, हो सकता है वो ना हो, हो सकता है वो सिविलियन हो जिसने एक्स सर्विसमैन को अपने अंडर रख रखा हो, पर आपको किसी ना किसी सूरत में कोई ना कोई एक्स सर्विसमैन चाहिए। अब वो बंदा कहता है कि मैं आपकी ट्रेनिंग करवाऊंगा, ठीक है, और मैं आपका ऐसा तैयार करवा दूंगा कि भर्ती में आप आगे चले जाओगे और आपका हो जाएगा, ठीक है ना। मैं आपको ऐसा ट्रेनिंग कराऊंगा, मैं आपको इतने महीने की ट्रेनिंग दूंगा, मेरी ट्रेनिंग का दाम जो है वो है पांच लाख रुपए। मेरी ट्रेनिंग का जो दाम है वो है पांच लाख रुपए। मैं आपसे पांच लाख रुपए लूंगा, यहां पे मैं आपको अकोमोडेशन प्रोवाइड करूंगा, यहां पे तीन वक्त का खाना, दो वक्त की चाय प्रोवाइड करूंगा, दिन भर आपको रगड़ूंगा, आपको बताऊंगा कैसे फौज में जाना और आप फिर करेंगे। बच्चा जो है, जो फौज में भर्ती होना चाहता है, वो माँ बाप को लेके जाता है गुरुजी के पास, जो कि कोचिंग सेंटर रन कर रहे हैं। गुरुजी के चरण स्पर्श करता है, गुरुजी कहते हैं लाओ पांच लाख रुपए। अब ये जो पांच लाख रुपए गरीब परिवार या मध्यम वर्ग का परिवार दे रहा है, ये कहां से दे रहा है? गहने बेच के, बैंक से पैसा निकाल के, जमीन का टुकड़ा बेच के, कहीं से लोगों से मांग मूंग के, कुछ ना कुछ करके वो पांच लाख रुपए दे देता है कि हमारे बच्चे की ट्रेनिंग कर दो तुम। अब बच्चा पहुंच गया ट्रेनिंग के लिए, और यही कमाई का स्रोत है कोचिंग सेंटर्स का। और करोड़ों करोड़ों रुपए में खेलते हैं कोचिंग सेंटर्स, करोड़ों, it's a multi million dollar, rather I would say all over India. अगर सारे कोचिंग सेंटर्स आप मिला लें, जिसमें आईआईटी भी शामिल है, मेडिकल भी शामिल है, सब कुछ, तो it's a multi billion dollar industry.
बिल्कुल बिल्कुल, आई कंप्लीटली एग्री। मैं आईआईटी से फेमिलियर हूँ और मैंने देखा है कि कितना ज़्यादा कोचिंग बिजनेस जो है उसका एम्पायर कितना बड़ा है। इतना बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस होता है ईयरली, और बच्चे सारे तो आईआईटी में नहीं जाते, सारे तो जो आर्मी की ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं या कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ से निकल के डायरेक्टली आर्मी में भर्ती नहीं होते, या किसी भी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जाने के लिए जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स बने हुए हैं इंडिया में, चाहे वो यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, सिविल सर्विसेज, कोई भी एग्ज़ाम आप उठा लीजिए, तो हर एक के लिए कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं। लेकिन उनमें से जो भी बच्चे निकलते हैं वो सारे तो नहीं जाते, अपने ड्रीम्स को अचीव नहीं कर पाते। तो ये एक बहुत बड़ा बिजनेस है और आई थिंक uh, अगर मैं राइटली गेस कर रहा हूँ कि ये किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, कि ये जब ऐसी स्कीम्स आती हैं गवर्नमेंट के थ्रू, कोई रेडिकल चेंज होता है, तो ये कोचिंग बिजनेस के ऊपर हिट करेगा, जिसकी वजह से ये जो है चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। कोचिंग के बारे में और बात करेंगे towards the end of the video, पहले इनकी बात सुनते हैं, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग.
उसका एक छोटा सा हिस्सा फौजी कोचिंग सेंटर, ये एसएसबी के भी जो अफसर को लेकर चलते हैं और जो जवानों के लिए रिक्रूटमेंट, ये सब तामझाम चलता है वहाँ।
तो लाखों रुपए उसके माँ बाप ने, जो भी उसकी फीस होगी, 5 लाख मैंने ऐसे ही बोल दिया, मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी उसने लाखों रुपए की फीस, तो इतना मुझे पता है, तो उसने दे दी। बीच में आ जाता है Agnipath, बीच में आ जाता है Agnipath. 5 लाख रुपए क्यों दिए थे? कि इसको एक पक्की सरकारी नौकरी मिलेगी, उसके बाद इसको पेंशन मिलेगी, इसको ये सारे 10 बेनिफिट मिलेंगे सरकार से, आजीवन मिलेंगे जब तक ये दुनिया में है। जब ये दुनिया में नहीं रहेगा इसकी पत्नी को वो बेनिफिट मिलेंगे। उसके लिए उनका एक, मैं समाज की बात कर रहा हूं, उस बच्चे के समाज की, उस बच्चे के परिवार की, उसका इन्वेस्टमेंट है। अब बीच में सरकार लॉन्च कर देती है Agnipath, एक सरकार ने छोड़ दी स्कीम Agnipath. Agnipath के चलते क्या हुआ कि जितने भी कोचिंग सेंटर हैं इनका धंधा बंद हो गया। अब माँ बाप ये कहते हैं कि बेटा एक बात बताओ, हम तुम्हें 5 लाख रुपए क्यों दें अगर तुम्हारी नौकरी 4 साल की है? Why should we give you 5 lakh rupees for what? 5 lakh रुपए तो बहुत होते हैं यार 4 साल के लिए, 4 साल के लिए कोई नहीं देगा। और आज की तारीख में जो हजारों लाखों बच्चे जो इन कोचिंग सेंटर्स में पूरे ऑल ओवर इंडिया, वो पूछ रहे हैं, जो वहां पे गुरुजी हैं उनके बन के बैठे हुए हैं कि बताइए क्या करना है हमें, आपने तो हमसे पैसे ले लिए, सरकार ने स्कीम बदल ली, लाओ पैसे वापस। ये लोग कोचिंग सेंटर वाले हैं जो कह रहे हैं कि, और ये पकड़े भी गए थे तेलंगाना में, तेलंगाना पुलिस ने इनके वॉइस इंटरसेप्ट्स निकाले हैं टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, मोबाइल फोन पे क्या इनके मैसेजेस आ रहे हैं कि हम तुम्हें इतना, एक सुब्बा राव करके एक बंदा है जो कि एक्स हवलदार है Indian Army का, वो पकड़ा गया है, ही is being interrogated भाई। उसने लोगों को बोला कि जाओ ये तेल ले जाओ, केरोसिन ले जाओ, और तुम तुम you know तुम पेट्रोल ले जाओ, ट्रेन्स में आग लगा। तो ये लोग क्या कर रहे हैं कि ये लोग ट्रेन में आग लगवा रहे हैं कि किसी तरीके से, जैसे फार्म लॉज में सरकार के ऊपर बहुत प्रेशर आया था और सरकार को मजबूरन फार्म लॉज वापस लेने पड़े, तो अगर तुम आगजनी करोगे, अगर तुम मार कटाई करोगे, पूरे देश में अगर आग लग जाएगी, तो डर के मारे जो मोदी सरकार है वो Agnipath भी वापस ले लेगी। ये बेसिक ये ड्रामा पीछे से चल रहा है। उसके अलावा हजारों दर हजारों ओवरनाइट Twitter हैंडल खुल गए अचानक। हमारे जो भाई बैठे हैं रावलपिंडी, उनको भी तो मजा आना चाहिए रावलपिंडी वालों को। तो हजारों दर हजारों Instagram के और फेसबुक पेजेस ये सब खुल गए, Agnipath Agniveer नाम के खुल गए। अब क्या हो रहा है कि ये लोग मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहे हैं। एक चिट्ठी जो है, जो मैं चाहता हूं हमारे व्यूअर्स देखें, ये जो चिट्ठी है ये वो चिट्ठी है, ये चिट्ठी झूठ बोलती है, इसका ओरिजिन pakistan में है। ये चिट्ठी ये कहती है, इसके ऊपर हमने फेक का स्टैम्प भी लगा रखा, अगर आप देखें, ये चिट्ठी ये कहती है साहब कि जनाब ऐसा है, जो लोग ऑलरेडी फौज में चले गए और अगर उनका प्रमोशन नहीं हुआ तो उनको भी हम Agniveer कैटेगरी में डाल देंगे।
ये कितना बड़ा झूठ है, लेकिन इसके बारे में नॉलेज ही नहीं है, लोग परेशान है तो लोग बिलीव कर रहे हैं, तो ये इस तरीके से भी दुश्मन प्रोपेगेंडा कर रहा है वैभव।
इससे तो बिल्कुल बचना चाहिए। इसी इसीलिए ये प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो इम्पॉर्टेंट है। ऐसी यूट्यूब वीडियोस या किसी भी तरीके से आपको ट्रू न्यूज़ जो देखनी वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऐसी फेक न्यूज़ चलाई जा रही है कि जो करंट सर्विस मैन हैं उनको भी प्रॉब्लम्स आएंगी, तो फिर ये आर्मी के अंदर जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट की जा सकती है। तो इन टैक्टिक्स को समझना जानना बहुत ज़रूरी है and we all should be aware. आप आ, किसी भी कंट्री में रहते हो, अगर आपको इंडिया से प्यार है, अगर आपको इंडिया से आ, इंडिया ये जानना है कि इंडिया कैसे तरक्की कर रहा है और क्या क्या चल रहा है वहाँ पे, तो इन फेक इन्फॉर्मे मिस इन्फॉर्मेशन को जानना समझना भी बहुत ज़रूरी है, जो कि इंडिया के लिए बहुत हार्मफुल हो सकती है। तो लेट्स कंटिन्यू.
यार देखो, अगर कोई मुझसे पूछे, मुझसे एक पता नहीं कौन सा बेतूल कहीं से किसी ने मुझे Twitter पर डीएम भेजा कि मेजर साहब मैं भर्ती होना चाहता हूं फौज में और मुझे फौज में भर्ती होना है और आ, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूं और पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप सरकार की चापलूसी कर रहे हैं। मुझसे कह रहा है ये लड़का। तो मैंने बोला धीरज भाई, सरकारी नौकरी तुम्हें चाहिए और चापलूसी मैं कर रहा हूं सरकार की, ये कैसा लॉजिक है भाई? ऐसा किस तरीके से हो सकता है? सरकारी नौकरी तुम्हें चाहिए, मुझे तो नहीं चाहिए। सरकारी नौकरी तुम्हें चाहिए, चापलूसी मैं कर रहा हूं। आपको हमारे हक में आवाज उठानी चाहिए। नहीं, जो सच बात है मैं उसके हक में आवाज उठाऊंगा। पहली बात तो वैभव मैं एक बात बता दूं कि ये जो लोगों ने बोल रखा है, मैंने बात करी लेफ्टिनेंट जनरल राज शुक्ला से। लेफ्टिनेंट जनरल राज शुक्ला थे आर्ट रैक के, you know GOCNC art rack, यानी कि आर्मी कमांडर, जो आर्मी uh, की पूरी ट्रेनिंग देखता है ना, it's based out of Shimla. Art rack से, आर्ट रैक में they said कि they he he was the one who was there when this entire thing was being designed कि इनकी ट्रेनिंग कैसे होगी, है ना। और उन्होंने रिकॉर्ड पे मुझे बताया है, मेरे पास वीडियो है, आप लोग देख सकते हैं। उसमें उन्होंने ये बोला है कि साहब ये जो पॉलिसी है Indian Army ने फॉर्मुलेट करी, Indian Army ने फॉर्मुलेट करी, यहां से फॉर्मुलेट होकर वो आर्मी चीफ के पास गई, वहां पे फिर वो सीडीएस के पास गई, जनरल बिपिन रावत के पास, फिर वो ऊपर गई। मोदी हाय हाय क्यों हो रहा है मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। क्योंकि देखिए बात यह है कि हाँ ठीक है, गवर्नमेंट ने अप्रूव करी है, गवर्नमेंट ने अप्रूव करी है ये स्कीम, इतनी बात सच है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अप्रूव करी है, तभी तो स्कीम आई है, वरना नहीं आती। लेकिन fact of the matter है, स्कीम लाना कौन चाहता है? एमओडी में थोड़ा ना इतने एक्सपर्ट्स बैठे हैं, एमओडी में तो 99% लोग सिविलियंस हैं, उनको क्या पता कि फौज की ट्रेनिंग कैसे होती है, क्या होती है। अगर एमओडी में आप जाके देखेंगे, एमओडी में 99% या 95% सिविलियंस हैं वहां पे, फौजी तो बहुत कम है। ये एक और रोना है, इसके ऊपर एक, एक दिन और वीडियो बनेगा कि साहब वहां पे तो सिविलियंस ही सिविलियंस भरे हुए, वहां तो फौजी है ही नहीं। अब क्या हुआ है कि फौज ने बोला कि हमें Agnipath की स्कीम चाहिए, सरकार ने स्टडी करा, सरकार ने बोला you are sure, yes we are sure, done, सरकार ने डन कर दिया, स्कीम आ गई। इसके पीछे डेढ़ से लेकर दो साल तक काम चल रहा था, ये अचानक एक दिन नहीं फूटी,
हाँ, ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तो मैंने पहली बार सुना है कि एक्चुअली जिस डिपार्टमेंट को ज़रूरत है, जैसे Indian Army ने ये स्कीम फॉर्मुलेट की और गवर्नमेंट ने एक्चुअली डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंगली चल के उसको फॉलो अप लिया, ये बहुत बड़ी बात है इंडिया में। ये इटसेल्फ इतनी बड़ी बात है क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है कि सारे डिपार्टमेंट्स को, आ, मुझे साइंस डिपार्टमेंट्स का पता है कि department of science and technology हो गया, इसरो हो गया, बाकी सारे ये सबको ये कंप्लेंट्स होती हैं कि भाई हम प्रपोजल भेजते हैं, गवर्नमेंट अप्रूव नहीं करती, इसकी वजह से हम जो है वो अंडर परफॉर्म करते हैं। लेकिन यहाँ पर तो अगर आर्मी ऑफिसर जो ट्रेनिंग को हेड कर रहे हैं उन्होंने ये comment किया है कि this is being formulated by Indian Army और Indian Army की ये सोच है और उसको गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया है, तो ये itself is a very big thing for us. तो इसको समझने की बहुत ज़रूरत है। Let's continue.
है ना। ऐसा नहीं हुआ कि किसी ने तीर मारा जमीन पर और गंगा जी निकली, ऐसा नहीं हुआ। इसके ऊपर बहुत रिसर्च करी गई है और आर्मी ने बोला कि फौज के लिए सही है, ये फौज के लिए सही है। जो लोग कहते हैं फौज सिर्फ पैसा बचाने के लिए कर रही है, भाई एक बात बताओ, हमारा बजट है पिचहत्तर अरब डॉलर, पिचहत्तर अरब डॉलर। अमेरिका का कितना है? साढ़े सात सौ अरब डॉलर एक साल का, यानी कि हमसे कितना, दस गुना ज्यादा। ठीक है वैभव, अमेरिका का बजट हमसे दस गुना ज्यादा, अमेरिका के पास और उनकी फौज हमसे छोटी है। The American army is very small compare to the Indian army. उनकी वो छह सात आठ लाख की फौज है, हमारी तेरह लाख। मैं सिर्फ आर्मी की बात कर रहा हूं, मैं नेवी एयरफोर्स की बात ही नहीं कर रहा, मैं सिर्फ आर्मी की बात कर रहा हूं। लैंड फोर्सेस जो है इनकी, वो तो हमसे बहुत छोटी है, उनका बजट हमसे दस गुना बड़ा है। All the three services marines को भी गिन लो, सबको मिला के उनका बजट साढ़े सात सौ अरब है। उनको तो पैसे की कमी नहीं है, अमेरिकन आर्मी को पैसे की कमी नहीं है। साढ़े सात सौ अरब छोटा पैसा नहीं होता है, तो उनके पास किसी पैसे की कमी नहीं है वैभव। जब उनके पास पैसे की कमी नहीं है, फिर ये क्यों कर रहे हैं पांच पांच चार चार साल के लिए अपने सिपाही क्यों लेकर आते हैं? वही Agnipath जैसी स्कीम अमेरिका में भी है। मैं China और इन सब की बात नहीं करूंगा क्योंकि यहां पे कंस्क्रिप्शन होता है, यहां पे जानबूझ की जबरदस्ती नहीं तुम्हें करना पड़ेगा, तुम आओ फौज में। अमेरिका में ऐसा नहीं है, एक जमाना में था वियतनाम के टाइम पे, अब नहीं है। तो अमेरिका में तो बिल्कुल खुला खेल है, लोग आते हैं, ज्वाइन करते हैं, उसके बाद उनको फायदे मिलते हैं, वो वेटरन क्रेडिट्स होती हैं, एजुकेशन का होता है, वो कर कुरा के आगे निकल जाते हैं अपनी जिंदगी में।
अ, मुझे जहाँ तक पता है अमेरिका में एक ये भी प्रॉब्लम थी कि जो स्टूडेंट लोन्स होते हैं, अगर स्टूडेंट लोन्स पे आप डिफ़ॉल्ट कर जाएं तो उनको भी फोर्सिबली जो है वो आर्मी में इंडक्ट किया आ जाता था। मुझे ये श्योर नहीं है कि ये, ये ट्रू है या नहीं, वो आप comment सेक्शन में हमें बता सकते हैं। लेकिन ये मैंने सुना है कि अगर आप स्टूडेंट लोन जो है वो डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं तो आपको आर्मी में फोर्सिबली भेजा जाता था।
ये ऐसा हो नहीं सकता है, आपकी फौज जैसे चल रही है आज की तारीख में ऐसे नहीं चल सकती। हाँ ठीक है, वो बच्चा चाहता है कि मैं जिंदगी बिताऊं फौज में पूरी और पेंशन लेके जाऊं, या उसके माँ बाप ऐसा चाहते होंगे, बच्चा नहीं भी चाहता होगा तो कि मुझे, लेकिन अब फौज ये नहीं चाहती। भाई आपके वेस्ट में pakistan है जो कि न्यूक्लियर वेपन एनेबल्ड स्टेट है, एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट है, China है, दोनों के साथ आपकी जंगें लड़ चुके हैं। यहां पे बंदों को पेंशन की लगी है, वहां पे आप, आपका जो खतरा है वो तो देखिए ना। और जो लोग कहते हैं कि नहीं ये तो ऐसे ही कर दिया, ये मैं देखिए चाहे वो वेटरन बोले या सिविलियन बोले, देखिए वहां पे आर्मी चीफ है, इतने सारे लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं, यार they have a lot of experience, that is why I don't comment so much on it. मैं इसलिए comment नहीं करता यार, मुझसे बहुत सीनियर है यार, मैं तो बच्चा हूं उनके सामने, मैंने क्या देखा है जो उन लोगों ने देखा है। अब मैं बोल दूं कि नहीं आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे तो गलत कर रहे हैं, कैसे गलत कर रहे हैं भाई? मेरे पास उनका वन हंड्रेड एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे उतनी नॉलेज नहीं है फौज के बारे में जितनी जनरल मनोज पांडे भूल चुके होंगे, which he must have forgotten. So am I qualified to comment on army chief? Am I qualified to comment on? I am not qualified, मैं क्वालिफाइड हूं ही नहीं, तो इसलिए मैं comment नहीं करता। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि ये पूरा जो मामला है ना पेंशन का, ये पेंशन का मामला फौज को डुबा देगा। ये मैं बता रहा हूं, ये फौज, फौज को डुबा देगा ये पेंशन का मामला। आपके पास हथियार नहीं है, आपके पास वही गंदी सी इंसास है एक, ठीक है, राइफल आपकी, आपके पास वेपन्स नहीं है फेस करने के लिए। जब सरकार ने आपको ये बोल दिया एक बार कि भाई चार साल के बाद, और मेरा भी कंसर्न था, मैंने भी ट्वीट करा था इस मामले में, जब सरकार ने आपको बोल दिया कि चार साल के बाद आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगी, वो सरकार के किसी भी विभाग में मिले वो सरकारी नौकरी होगी, वो आपको सरकारी नौकरी, फिर क्या प्रॉब्लम है, फिर क्या परेशानी है? और मुझे एक बात समझ में नहीं आती, इसमें राजनीतिक पार्टी क्यों, इनको हर जगह कुछ ना कुछ करना है, हर जगह कुछ ना कुछ करना है, हर चीज में कि Agnipath स्कीम बुरी है। अरे फौज को चलाना दो ना, फौज को जो चलाना है। ये फौज को ये भी सिखाते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक कैसे करनी है, इनको एयरफोर्स को ये भी ट्रेनिंग देनी है कि बालाकोट की स्ट्राइक कैसे तुम्हें करनी चाहिए थी, क्या करना चाहिए था। तो कहने की बात यह है कि opposition in this case has played a very very negative role, they have played an extremely negative, unnecessarily. तुम्हारा क्या मतलब बनता है यार?
तुम्हारा क्या मतलब बनता है भाई? ये फौज के लिए अच्छी है इसकी, मैं जानता हूं इससे लोग नाखुश हैं, मैं मना नहीं कर रहा, पर एक बात मुझे कहनी पड़ेगी वैभव, जो लड़के हैं जो टेस्ट पहले पास कर चुके हैं, कई ऐसे कई हजार हैं जो टेस्ट पास कर चुके हैं, रिटन और फिजिकल मेडिकल सब पास कर चुके हैं, लेकिन वो ज्वाइन नहीं कर पाए because of Covid, या उनका एक आध कोई चीज रह गई, वो ज्वाइन नहीं कर पाए, उनको जरूर फौज को लेना चाहिए और पुरानी स्कीम के तहत लेना चाहिए, नॉट अग्नि, Agnipath स्कीम, पुरानी स्कीम, क्योंकि उन्होंने टेस्ट जो दिया था पुरानी स्कीम के तहत दिया था। अगर मैं उन लड़कों को अलग कर दूं जिनके टेस्ट पास हो चुके हैं, मेडिकल फिजिकल रिटन सब कुछ पास हो गया है, ठीक है, उनको तो फौज को लेना ही चाहिए पुरानी स्कीम के तहत। भाई मैं इस चीज को पूरा सपोर्ट करता हूं, क्योंकि उन्होंने टेस्ट जो है, टेस्ट उन्होंने दिया था पुरानी स्कीम के तहत, ठीक बात है। लेकिन जो नए हैं, जो नए लोग हैं, जो परेशान, आपका मन था, आपके मन से फौज चलेगी, आपका मन है फौज में जाने के लिए। देश की सुरक्षा बाहरी हो आंतरिक हो, ये आपके मन से चलेगी? आपके मन से तो नहीं चलेगी ना। हमारा मन है साहब, हमारा, हमने तो इतने साल से हम तैयारी कर रहे हैं, आप पचास साल से तैयारी कर रहे हो, आप पचास साल से तैयारी कर रहे हो, तो यार I am a short service officer. मैंने जब साढ़े पांच साल के बाद फौज छोड़ी वैभव, मेरे पास कोई नौकरी नहीं थी, मेरे पास कोई ट्रेनिंग नहीं थी सिविल के लिए, मुझे नहीं पता था ये कि घर से जब निकलता हूं गेट से तो दाएं जाना बाएं जाना, मुझे नहीं पता था। ये अट्टा बाजार पे अपने कंधे पे वेलवेट रख के बेचा है मैंने। मैंने अपने लिए कार्ड बनाए थे जिसमें से मेजर नाम हटा दिया था, क्योंकि मुझे शर्म आ रही थी जो मैं काम कर रहा हूं, लोग बोलेंगे आर्मी का ऑफिसर है ये, जो स्कूटर पे वेलवेट लेता है फिर कंधे पे वेलवेट लेके दुकान पे पहुंचाता है। फिर मेरा हाथ किसने पकड़ लिया जो आजकल लोग इतना कह रहे हैं Agnipath में यह हो गया, Agniveer में यह हो गया। और मेरी शिकायत सबसे है, मेरी शिकायत मेरे सीनियर्स से भी है, मेरी शिकायत सिस्टम से है, मेरी शिकायत सरकार से है। हजारों दर हजारों शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर, किसी ने पांच साल नौकरी करी, किसी ने दस साल नौकरी करी, जिसने फाइव प्लस फाइव लिया, आज की तारीख में जो दस साल कर रहा है या चौदह साल कर रहा है, वो वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। हमारे बारे में तो किसी ने नहीं पूछा आज तक, हमारे बारे में किसी ने नहीं पूछा। यहां पे उन लोगों के बारे में ये लोग चिंतित हैं जिन लोगों ने फौज ज्वाइन ही नहीं करी है। भाई अगर जिन लोगों ने अपना टेस्ट पास करा है फिजिकल मेडिकल रिटन, आप उनको एक मिनट के लिए कोने में रखिए, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, उनका तो बुरा लगना जायज है और मैं उनके साथ खड़ा हूं। लेकिन जो लोग सोच रहे हैं हम अगले साल करेंगे, साहब दो साल के लिए फौज की भर्ती बंद हो गई, यार कोविड था, फौज की भर्ती बंद हो गई, फिर आपको खुश करने के लिए फौज भर्ती थोड़ा ना खोल देगी। अरे यार मैं कह रहा हूं दो साल का रिलैक्सेशन दिया है वैभव उनको, आप ठीक कह रहे हो। मैं ये कह रहा हूं कि भाई ये Indian Army है, मौसी का घर नहीं है आपका यार, कि नहीं मौसी मैं तो कड़ी चावल ही खाऊंगा आज शाम को और बनेगा ही बनेगा, ऐसे नहीं हो सकता, फौज ऐसे नहीं चलती है, it's not a democracy.
You know Vaibhav, we have to consider it's not a democracy. अब आप एक बात और देख लीजिए, बड़ी इंटरेस्टिंग। Indian Army ने Agnipath स्कीम निकाली, उसके दो तीन कारण थे, ये हमने आपको बता दिया Indian Army ने Agnipath स्कीम क्यों निकाली, ठीक है। अब डायरेक्टली जो लोग Agnipath की स्कीम से भिड़ रहे हैं कि ये जवानों के साथ जो होने वाले जवान हैं उनके साथ बुरा करा है, शॉर्ट सर्विस ऑफिसर्स के साथ क्या बुरा करा है ये बता दो जरा मेरे साथ। हमारी तो जो एवी सिंह कमेटी है, एवी सिंह कमेटी को कैबिनेट का अप्रूवल है कि short service commission officer side step होंगे, जब पील ऑफ होंगे आर्मी से, they will find jobs there. किसको नौकरी मिल गई बता देना जरा। इक्के दुक्के किसी को मिली, हम तो सड़क पे आ गए थे, हम तो सड़क पे आ गए थे, हमने तो खुद अपना रास्ता बनाया। मैं ये जाना है, ठीक है, an officer is better equipped. आप ये आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं कि एक ऑफिसर है, उसकी लैंग्वेज स्किल्स अच्छी हैं, उसकी लीडरशिप स्किल्स अच्छी हैं, बट वो लैंग्वेज और लीडरशिप स्किल्स आपको लगता है कॉर्पोरेट उससे इंप्रेस होता है? भाई corporate requires qualification, corporate requires relevant experience.
Exactly.
मुझसे मुझसे पूछा जब मैं मैं कहीं पे इंटरव्यू के लिए गया था तो मुझसे पूछा कि आप बता दीजिए कि ये आपका क्या एक्सपीरियंस है। मैं तो लाइन ऑफ कंट्रोल से आ रहा था यार, मैं जे एंड के में था, I was posted on the line of control when I left. और मैं क्या एक्सपीरियंस उसको बताऊं यार, सामने एचआर मैनेजर को मैं क्या बता दूं कि मुझे क्या आता है। मैं अपना को कह सकता हूं कि मुझे human resource manage, army is very very different from civil. जो भी फौजी के मन में यह है कि क्योंकि मैंने फौज में कर लिया मैं सिविल में कर लूंगा, totally wrong, you will get ambushed. Civil की रिक्वायरमेंट्स ही कुछ और हैं। और ये मुझे लगा, अब मुझे तेईस साल हो गए फौज छोड़े हुए, it's over a period of twenty three years that I have realised. Short service commission officers को आपने बिल्कुल जमीन पे फेंक दिया। हम में से कितने बन गए टेररिस्ट? हम में से किनके कितने बन गए माफिया शार्प शूटर्स? हम में से कितने बन गए दाऊद इब्राहिम कास्कर? हम तो नहीं बन गए ना, सब लोग अपना काम ही कर रहे हैं ना। फिर ये आर्ग्यूमेंट की Agniveer टेररिस्ट बन जाएगा, क्यों? अफसर टेररिस्ट नहीं बनेगा, जवान टेररिस्ट बन जाएगा। ये ये भाई क्या लॉजिक है? देखिए, हो सकता है कि ऑफिसर का मेंटल लेवल एक जवान से ऊंचा हो, हो सकता है उसकी ट्रेनिंग उससे ऊंची और होती भी है, हो सकता है कि उसकी कम्युनिकेशन उससे ऊंची और होती भी है, पर यार देश के लिए वफादारी तो सबकी बराबर होती है ना। जो देश के लिए और रेजिमेंट के लिए और पलटन के लिए जज्बा होता है वो तो अफसर और जवान का बराबर होता है। आप ये थोड़ा ना कह सकते हैं कि अफसर का जज्बा ज्यादा होता है, जवान का कम होता है। This is nonsense, it doesn't work like that. सबका जज्बा बराबर है। वो जवान भी देश से उतनी मोहब्बत करता है जितनी अफसर करता है। That's it. देखो, ये Agnipath होना ही होना है। अभी बोल दिया Indian Army ने, ये रोल बैक नहीं होगी स्कीम। और मैं सरकार से एक और अपील करूंगा, माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी से एक अपील करूंगा, सर मैंने ट्वीट भी करा था, एक वेबसाइट बनवाई है और जितने भी दंगाई हैं सबकी फोटो वहां पे होनी चाहिए।
इनसे सिर्फ सरकारी नौकरी मत छीनिए, इनसे सिर्फ फौज की, ये दंगाइयों की बात कर रहा हूं मैं, जो ट्रेन जला रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, उनसे आप सिर्फ सरकारी नौकरी मत छीनिए, आप सिर्फ उनसे फौज की नौकरी मत छीनिए, आप उनसे प्राइवेट नौकरी भी छीनिए, आप उनसे उम्मीद छीनिए। ये गद्दार हैं, ये देश के दुश्मन हैं, ये टेररिस्ट हैं। और मैं तो ये जानना चाहता हूं कि इनके घर में बुलडोजर अभी तक क्यों नहीं पहुंचा? ये जो इतने हीरो बन रहे हैं, इनके घर में बुलडोजर क्यों नहीं? इनके घर में भी बुलडोजर पहुंचना चाहिए। इनके मां बाप से भी वसूल करो पैसे ट्रेन के। इनका दिमाग लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद वाला है, ज्वाइन करना चाहते हैं Indian Army. ये देश की संपत्ति जलाएंगे। देखिए, जो शांति से, वैभव, मैं साफ बोल रहा हूं, ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं आपके शो पे, जो शांति से प्रोटेस्ट कर रहा है, जो देश को नहीं जला रहा है, मैं उसके साथ खड़ा हूं। मैं आपसे अग्री करूं ना करूं, आपका संवैधानिक हक है यार। ये पूरा जो सिस्टम है ना, हर समय वैभव, जब भी कुछ होता है आप देखना देश में कुछ लोग आग लगा देते हैं, जब भी कुछ होता है। और सरकार की communication strategy, I think it leaves much to be desired. This could have been done very very differently. Farm laws में भी ये प्रॉब्लम है, किसी को पता ही नहीं था फार्म लॉज क्या है। ये जो कम्युनिकेशन की स्ट्रेटजी है ये गड़बड़ है। इसमें Agnipath स्कीम में, Agnipath स्कीम में ये पहले से इनका था कि ये साइड स्टेप कैसे करेंगे और सीआईएसएफ में, सीआरपीएफ में कैसे जाएंगे, ये पहले से इनके दिमाग में प्लान था। पर इन्होंने अनाउंस कब करा? इन्होंने तब अनाउंस करा जब ट्रेनें जलनी शुरू हो गई और लोग अच्छा डर गए, डर गए, ये बात हो गई, ये डर गए, डर के मारे इन्होंने कर दिया क्योंकि बहुत प्रोटेस्ट हो रही है, चलो और दस पंद्रह ट्रेनें फूंक देते हैं तो और डर के पता लगा, हमें पता लगा कि ये लोग कलेक्टर ही बना देंगे डायरेक्टली डर के मारे, फौज ना, ये एसपी बना देगी नोएडा का, तुम्हें नोएडा का डीएम बना दे। ये दिमाग इनका चल रहा है। ऐसे नहीं होता यार, ऐसे नहीं होता है। बात यह है कि you have to realise this is what is the need of the army. और जो लोग अंदर के मामलात को भी जानते हैं फौज के, जो खुद फौजी रह चुके हैं, वेटरन्स हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा sir, let the army decide what the army wants. फौज को हमें बिल्कुल, who am I to guess कि फौज कल क्या करेगी, and today who am I to second guess the army chief. मैं कौन होता हूं? Who am I, what is my credibility, what is my level of knowledge, what is my social standing that I can I can question General Manoj Pande. मैं उनको बोलूं कि नहीं सर आप गलत हैं, और Major Gaurav Arya जो कि यूट्यूब पे आता उसको सब ज्ञान है दुनिया का, वही बताएगा कि आर्मी की पॉलिसी कैसे होंगी और अगले सौ साल में आर्मी, Indian Army जंग कैसे लड़ेगी। यार ऐसे थोड़ा ना होता है। तो मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों को ख़त्म करना चाहिए। जो लोग हैं जो ट्रेन चला रहे हैं वो जेल जाएं और उनको सिर्फ जेल में ही रोटी मिले, क्योंकि बाहर उनको ना मिले। वेबसाइट की जो मैं बात कर रहा था Vaibhav, that is very important. वो वेबसाइट में इन सबके नाम होने चाहिए, इनके आधार कार्ड की फोटो होनी चाहिए, इनके इनका पता होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए कि अगर ये बिहार के, यूपी के या तेलंगाना के या आंध्र प्रदेश के किसी गांव में भी किसी फैक्ट्री में जॉब के लिए अप्लाई करें, फैक्ट्री वाला कंप्यूटर में देखे कि भाई इस शक्ल वाला यहां पे है कि नहीं, नहीं सॉरी तुमने ट्रेन जलाई थी तुम्हें नौकरी नहीं मिलेगी।
और गवर्नमेंट should say simply, अगर तुमने किसी भी आगजनी वाले को तुमने नौकरी दी, तुम्हारा बिजनेस का लाइसेंस ही कैंसिल कर देंगे, तुम भी सड़क पे आओगे। You have to take very very, you can't go on burning public property. आप, आप कितने भी आपका जो वो हो कॉज, वो जेन्युइन हो, you can't burn public property.
बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी, बहुत डेप्थ में इन्होंने बातें की और मुझे सबसे बढ़िया जो स्टाइल लगता है Major Gaurav Arya का, मैंने सुनता क्यों कि he behaves like a true gentleman, क्योंकि हर बंदे को बुरा लगता है कुछ चीज़ों का, कुछ चीज़ों का अच्छा लगता है, लेकिन आपको अपना टोन और टेनर जो है वो बिल्कुल जेंटलमैन की तरह रखना चाहिए, आपको अग्रेसिव वॉइस से बात नहीं करनी चाहिए। तो वो चीज़ें इनसे देख के मुझे भी सीखने को मिलती हैं और इम्प्रेसिव लगती हैं कि आप बहुत सारी टफ सिचुएशंस आती हैं और इन्होंने बहुत सी चीज़ें बताई भी, मैं उनके बारे में आगे बात करूंगा। लेकिन ये मैं पहला पॉइंट हाईलाइट करना चाहता था कि इनका बात करने का तरीका और अपने व्यू पॉइंट को रखने का तरीका मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। कोई गाली गलोच नहीं, कोई एग्रेसिव टोन नहीं और बड़े आराम से जो है अपनी बात रखते हैं। अब बात करते हैं Agnipath स्कीम की। तो जैसा कि इन्होंने बताया कि ये स्कीम जो है वो आर्मी ने फॉर्मूलेट की, उन्होंने अपनी असेसमेंट की कि आगे आने वाले समय में आर्मी को किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और किस तरीके से वो है अपना अपना जो रिक्रूटमेंट और अपना जो जॉब का प्रोसेस है उसको आगे कंटिन्यू करेंगे, ताकि वो अपने ऊपर जो उनका पेंशन का बिल है उसको भी रिड्यूस कर पाएँ और जो आर्मी में जो लोग हैं, जो सोल्जर्स हैं स्पेसिफिकली, वो अजाइल, यंग, अटेंटिव और ये सब हों। क्योंकि यंग एज में आप जितना मर्जी कहिए कि मैं इतनी एक्सरसाइज कर लेता हूँ, मैं उतनी एक्सरसाइज कर लेता हूँ, लेकिन जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है वैसे वैसे आपकी बॉडी में जो है वो डिग्रेडेशन आना शुरू होता है, वो that's natural, उसको आप नहीं रोक सकते। तो इस तरीके से यंग लोग जो है वो अगर सोल्जर सोल्जरिंग करेंगे और बाकी एक्टिविटीज़ करेंगे जो कि फिज़िकली डिमांडिंग है, not only physically demanding, वो मेंटली भी डिमांडिंग है, चैलेंजिंग है और हर बंदे के बस की बात नहीं है। आ, मेरे बस की बात नहीं है, बहुत से लोगों के बस की बात नहीं है आर्मी में जाना। और only the best people who are suited for that job they get that opportunity और वही जो है वो आगे uh, करते हैं। तो इस तरीके से अगर आर्मी का एक तरीका है रिक्रूटमेंट प्रोसेस का जो पहले से चला आ रहा है, उसको आर्मी खुद ही चेंज करके गवर्नमेंट को प्रपोजल देती है, तो किसी भी गवर्नमेंट का जो आइडियल रिस्पॉन्स है वो तो यही होगा कि आप ये चेंजेस करवा रहे हैं, क्यों करवा रहे हैं, क्या आ, आपके रीजंस हैं, और अगर गवर्नमेंट को भी वो रीजंस जेन्युइन लगते हैं तो वो उसको अप्रूव या डिसअप्रूव करेगी। और हमें हमेशा, मैंने इंडिया में ही सारी अपनी एजुकेशन की है, आई आई टीज़ के सिस्टम के थ्रू गुजरा हूँ, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से पढ़ा हूँ, तो मैंने देखा है कि हर जगह हम सबको यही तकलीफ़ होती थी कि गवर्नमेंट जो है वो हमारे हिसाब से जो है, जो डिपार्टमेंट, अगर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी रिकमेंडेशंस के अकॉर्डिंगली फंडिंग नहीं अलॉट कर रही है, ये नहीं कर रही। अब ये एक चीज़ जो आर्मी के ऑफिसर्स, करंट सर्विंग ऑफिसर्स ये कह रहे हैं कि उन्होंने बना के दी है और गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दी, ये तो itself is a thing to be reckoned, और ये अच्छी चीज़ है। और इसके मैं ये नहीं कह रहा कि ये आ, ये स्कीम अच्छी चीज़ है, मैं ये कह रहा हूँ कि स्कीम के स्कीम को प्रपोज़ करना, अगर आर्मी का आ, आर्मी ने ओन किया है उसको और गवर्नमेंट ने उसको अप्रूव किया तो ये अच्छी चीज़ है। और अब अगर स्कीम के बारे में किसी के कंसर्न्स हैं तो वो कंसर्न्स रेज़ करना जेन्युइन है, लेकिन उस कंसर्न उन कंसर्न्स की वजह से पब्लिक प्रॉपर्टी को हार्म पहुंचाना ये बहुत गलत बात है और ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि इंडिया के पास बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और बहुत मुश्किल से हम सब के कलेक्टिव वर्क के साथ जो है वो इंडिया इकोनॉमिक ग्रोथ के पाथ पे चल रहा है और बाकी सारी चीज़ें हो रही हैं। तो इस चीज़ इन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए और पब्लिक प्रॉपर्टी का जो डैमेज करना वो बहुत सीरियस ऑफेंस है और इसको गवर्नमेंट को भी जो है वो सीरियसली लेना चाहिए। अब इन्होंने बात की कि ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं ये क्यों हो रहे हैं, उसमें इन्होंने कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का जो रोल है उसको हाईलाइट किया। तो हम सबको पता है कि कोचिंग कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का बिज़नेस कितना बड़ा है इंडिया में। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर लीजिए, आप किसी भी फील्ड में अगर आपको आगे जाना है तो उसके लिए आपको कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के थ्रू ही जाना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया के पास बहुत लिमिटेड इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे ट्वेंटी थ्री आई आई टीज़ हैं और इंडिया की पॉपुलेशन अब देखिए इंजीनियरिंग में जाने वाले बच्चे कितने हैं। और ऐसा नहीं है कि जो आईआईटी में चले जाते हैं वो बहुत बढ़िया होते हैं, उनसे आ, कई उनसे बेटर जो इंजीनियरिंग में इंटरेस्टेड लोग हैं वो कई बार बाहर भी रह जाते हैं। बहुत सी प्रॉब्लम आ जाती है, कोई एग्ज़ाम के दिन बीमार हो गया वो क्या कर लेगा, उसको चाहे जितना मर्जी अच्छे से आई I T J E का या गेट का एग्ज़ाम आता हो वो नहीं दे पाया तो वो क्या कर लेगा। तो बहुत सी चीज़ें होती हैं जो कि कई फैक्टर्स बंदे के कंट्रोल में भी नहीं होते, जिसकी वजह से बंदा जो है कई बार हार जाता है एग्ज़ाम से या फेल हो जाता है। लेकिन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को तो अगर उस बंदे ने कोचिंग इंस्टीट्यूट से तैयारी की है तो कोचिंग इंस्टीट्यूट को तो पैसे पूरे जाएंगे ना, कोचिंग इंस्टीट्यूट का तो कोई नुकसान नहीं हुआ अगर जो स्टूडेंट है वो किसी भी कारणवश फेल हो गया। तो ये चीज़ें जो है वो फाइनेंशियली मोटिवेटेड होने के कारण बहुत स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट क्रिएट कर रही हैं। और अब मुझे ये नहीं पता कि क्या कितनी कितनी कौन कौन सी जगह पे प्रोटेस्ट हुआ, बट जो मैं इस मैंने इस वीडियो में देखा वो उसमें इन्होंने यही पॉइंट आउट किया कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के रीजन में और बिहार और यूपी वाली साइड में ये प्रोटेस्ट हो रहा है, जहाँ पे concentration of these training institutes हैं। तो this could be one of the reason. अगर आपको लगता है कि ये रीज़न नहीं है तो feel feel free to provide counter arguments in comment section, लेकिन नॉन एग्रेसिव और जेंटलमैन लैंग्वेज में आप uh, ये बात कर सकते हैं। अब इन्होंने आगे अपनी स्ट्रगल की बात की। अपनी स्ट्रगल में इन्होंने ये बताया कि जब इनको शॉर्ट सर्विस कमीशन से डिस्चार्ज किया गया या इनकी जो सर्विसेज पूरी हो गई तो there was no one to support him. और ये ट्रू है not only for India, world wide true है ये। आप कनाडा में देख लीजिए, यूएस में देख लीजिए, मुझे एक्सपीरियंस इतने कंट्रीज़ का है, मैं इंडिया में रहा हूँ, मैं यूरोप में रहा हूँ, मैं यूएस में रहा हूँ और मैं Canada में रह रहा हूँ। तो मैंने हर कंट्री में ये देखा है कि जब भी आप स्विच करते हैं, करियर स्विच करते हैं ख़ास तौर पे, एक तो होता है फील्ड स्विच करना कि जैसा आप IT field में काम कर रहे हैं तो आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो आपने कल बोला नहीं यार मुझे बैक एंड डेवलपमेंट में इंटरेस्ट नहीं है, अब मैं फुल स्टैक डेवलपर बनूंगा या फ्रंट एंड डेवलपर बनूंगा, या मुझे डेटा साइंस में इंटरेस्ट आ रहा है, मशीन लर्निंग में इंटरेस्ट आ रहा है तो मैं डेटा साइंटिस्ट बनूंगा। तो एक तो होता है वो बीच में ही फील्ड चेंज, उसमें भी बहुत डिफ़िकल्टीज आती हैं, उसमें आपको आप अपने आप को अप स्किल करना पड़ता है, आपको नई चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, तभी जाके आपको जो है जॉब मिलती है। ऐसे नहीं जॉब मिल जाती कि भाई कल मैं ये कर रहा था अब मेरा राइट है कि मुझे दूसरी जॉब मिले, ऐसा नहीं होता। और ये तो पूरा पूरे के तरीके से एक आर्मी से निकल के बंदा सिविल सोसाइटी में जाता है और वहाँ के जो है वो अलग तरीके का सिस्टम है और अलग तरीके की एक्सपेक्टेशंस हैं, जॉब रोल्स अलग तरीके के हैं और हर एक को जो है वो ज़ीरो से ही स्टार्ट करना पड़ता है जब भी आप करियर स्विच करते हैं। और ये ट्रू वर्ल्ड वाइड है, ये कोई इंडिया स्पेसिफिक ट्रू नहीं है, ये वर्ल्ड वाइड ट्रू है, हर जगह पे ऐसा ही होता है, बंदा मेहनत करता है। और जैसे इन्होंने बताया, मैं उनको फील कर रहा था कि जैसे इन्होंने बताया कि मैं मेजर का जो रैंक है वो उसको साइड पे करके और जो सामान ट्रांसपोर्ट करते थे पॉइंट ए से पॉइंट बी, जब भी जो भी काम वो करते थे, तो ये स्ट्रगल से सबको गुजरना पड़ता है। अगर आ, अगर आप ये सोचेंगे यूएस में लोग इस स्ट्रगल से नहीं गुजरते तो ऐसा नहीं है। यूएस में तो आप देखेंगे कि फाउंडर्स को, जिन्होंने ये कंपनी कोई खड़ी की है, उसको ही फाउंडर को ही निकाल दिया गया उस बोर्ड से। बहुत बार ऐसा हुआ है और आपने कई बार किस्से सुने भी होंगे। तो फिर फाउंडर को वो स्क्रैच से शुरू करना पड़ा या लीगल केसेस फाइल करने पड़े जिसके उसको शेयर्स के राइट्स या बाकी सारी चीज़ें मिल सकें। तो ये चीज़ें हर जगह होती हैं और इन चीज़ों को समझना चाहिए। और इन चीज़ों की वजह से कोई भी जो है वो वायलेंट नहीं होता। मोस्ट ऑफ द केसेस मैंने तो नहीं देखा कि कोई ज़्यादा वायलेंट हो जाए। जैसे इन्होंने भी Major Gaurav Arya ने भी बताया कि शॉर्ट सर्विस कमीशन से निकल के कितने लोग वायलेंट हो गए, तो ऐसा जनरली नहीं होता। और ये मिस इन्फॉर्मेशन जो है उसको उससे बचना चाहिए और अपने आप को सही इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए। और अगर आपके जेन्युइन कंसर्न्स है तो गवर्नमेंट आपकी ही है, गवर्नमेंट और जुडिशियल सिस्टम आपका है, तो आप पूरे प्रोसेस के थ्रू गुजर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि नहीं मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है and I will protest against the government in a peaceful way. तो उन सब से चीज़ों का रेजोल्यूशन हो सकता है। लेकिन पब्लिक प्रॉपर्टी को चलाना और पब्लिक का लॉस करना ये किसी चीज़ का हल नहीं है और इससे कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। तो I request everyone कि जो फेक इन्फॉर्मेशन है, जैसे इन, इन्होंने एक चिट्ठी दिखाई गई, उनसे उन जैसी चीज़ों से बचा जाए और अपने आप को एजुकेट किया जाए, चीज़ों को समझा जाए और पीसफुली जो है कोएग्जिस्ट किया जाए। आपको कई बार जो है वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ पसंद नहीं आएंगी, गवर्नमेंट छोड़िए, आपको आर्मी के रिक्रूटमेंट, जैसे इन्होंने राइटली बोला कि आर्मी आपके हिसाब से थोड़ा ना रिक्रूटमेंट करेगी, वो तो अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से रिक्रूटमेंट करेगी। तो आपको चीज़ें वो पसंद नहीं आएंगी, आपको कई बार लॉस भी महसूस होगा, लेकिन फिर भी आपको अपने आप को बिल्ड करना है, स्ट्रेंथ लेके आनी है और अपनी एनर्जी जो है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके अच्छा काम करना है। आप किसी भी फील्ड में जाके वो अच्छा काम कर सकते हैं।
उम्मीद करते हैं कि आपको मेरे विचार अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को Thumbs-up ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पे नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो आपकी कोई भी रिकमेंडेशन है, कोई भी फरमाइश है जो आप चाहते हैं कि वीडियो हम देखें, हमने मिस कर दी, तो वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म का लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ पर भी आप अपनी फरमाइश जो है हमें बता सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि ये Agnipath स्कीम के बारे में आपके कोई विचार हैं, आपके कोई काउंटर आर्ग्यूमेंट्स हैं, तो वो भी आप पोलाइटली जो है अपने comment सेक्शन में हमें बता सकते हैं। We would love to read about those. और इसी से जो है वो इंटेलेक्चुअल डिस्कशन होती है और चीज़ें आगे बढ़ती हैं। तो चलिए मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye.